सुप्रभात बच्चों, कैसे हो बेटा आप? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे और अपना काम नियमित रूप से कर रहे होंगे। तो बेटा आज हम पढ़ेंगे पाठ तेरह, एक तिनका। यह अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी द्वारा रचित एक कविता है। बेटा सबसे पहले हम हरिऔध जी का जीवन परिचय जान लेते हैं। हिंदी भाषा के महान लेखक और कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जन्म 15 अप्रैल सन 1865 में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ ज़िले के निजामाबाद नामक स्थान पर हुआ था। यह ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे, लेकिन बाद में इन्होंने सिख धर्म अपनाकर अपना नाम भोला सिंह रख दिया। इन्होंने हिंदी साहित्य में अपना अद्भुत योगदान दिया। वह दो बार हिंदी साहित्य सम्मेलन में सभापति रह चुके हैं और सम्मेलन में इन्हें विद्या वाचस्पति की उपाधि से सम्मानित किया जा चुका है। इनकी प्रमुख रचनाओं में प्रिय प्रवास, कवि सम्राट, वैदेही वनवास, फूल पत्ते आदि शामिल हैं। माना जाता है कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस में निजामाबाद में भी ही इन्होंने अपनी अंतिम साँसें ले ली थी। बेटा, इन्हीं के द्वारा रचित एक तिनका कविता आज हम पढ़ रहे हैं। तो इस कविता में बेटा हरिऔध जी ने हमें घमंड न करने की प्रेरणा दी है। कविता के अनुसार एक दिन कवि बड़े घमंड के साथ अपने घर की मुंडेर पर खड़े होते हैं, तभी उनकी आंख में एक तिनका गिर जाता है। उन्हें बड़ी तकलीफ होती है और जैसे तैसे उनकी आंख से वह तिनका निकल जाता है, जिसके निकलने के साथ ही कवि के मन में घमंड भी निकल जाता है और उन्हें सरल जीवन जीने का महत्व समझ आ जाता है। तो बेटा ये ही इस कविता में है। अब हम इस कविता को पढ़ते हैं। मैं घमंडों में भरा ऐठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेर पर खड़ा, अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। तो इस कविता में बेटा इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मैं अपने घर की मुंडेर पर घमंड में खड़ा था, खड़ा हो रखा था, तभी अचानक मेरी आंख में कहीं से उड़कर एक तिनका आया और मेरी आँख में गिर गया। कवि कहते हैं कि मैं घमंड के साथ ऐठा हुआ अकड़ में अपने घर की छत पर जो मुंडेर है वहाँ पे खड़ा था। अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आया और मेरी आँख में गिर गया। मैं झिझक उठा, हुआ बेचैन सा, लाल होकर आँख भी दुखने लगी। मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पाँव भागी। अब कवि कहते हैं कि आँख में तिनका जाने के बाद उन्हें बड़ी ही बेचैनी होने लगी। जब उनकी आँख में तिनका गया तो वह बेचैन होने लगे। उनकी आँख लाल हो गई और लाल होकर दुखने लगी। लोग कपड़े की मूठ बनाकर कपड़े का कोना इकट्ठा करके आँख में से तिनका निकालने की कोशिश करने लगे। ऐठ बेचारी दबे पाँवों भागी। और इस दौरान उनकी जो ऐंठ थी और जो घमंड था वह बिल्कुल चूर चूर होकर दूर भाग गई। जब किसी ढब से निकल तिनका गया, तब समझने यूँ मुझे ताने दिए। ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। कवि कहते हैं कि तिनका निकल जाने के बाद अपनी हालत का वर्णन वो इन लाइनों में कर रहे हैं। जब उनकी आँख से तिनका निकल जाता है तो उसका वर्णन कवि कर रहे हैं कि जब किसी ढब ढब होता है बेटा उपाय, जब जैसे तैसे उनकी आँख से किसी उपाय से, यानी जो लोगों ने कई उपाय किए थे कपड़े की मूठ बनाकर निकालने की, तो किसी उपाय से जब उनकी आँख से वह तिनका निकल गया तो तब उनके मन में, उनकी बुद्धि में यह ख्याल आया कि उन्हें घमंड नहीं करना चाहिए था, कि उन्हें घमंड नहीं करना चाहिए था। उनका घमंड तो एक मामूली तिनके ने ही तोड़ दिया, उनका घमंड तो एक मामूली तिनके ने ही तोड़ दिया। तो इन एक बार फिर देखो बेटा, जब किसी ढब से निकलकर तिनका गया, जब किसी यानी कोशिशों से, उपाय से वह तिनका निकल गया, तब समझने यूँ मुझे ताने दिए, तब समझ मेरी बुद्धि ने मुझे ये ताना दिया कि ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, तू किस लिए इतना ऐंठता था, कितना क्यों तू इस घमंड में रहता था, एक तिनका है बहुत तेरे लिए, तेरी घमंड को दूर करने के लिए तो एक तिनका ही काफ़ी है। तो बेटा इन पंक्तियों के जरिए कवि हमें भी घमंड से दूर रहने का संदेश देता है। हमें भी घमंड नहीं करना चाहिए। चाहे इंसान कितना भी बड़ा हो जाए, उसका घमंड चकनाचूर हो ही जाता है। तो हमें कभी भी किसी भी बात पर घमंड नहीं करना चाहिए। तो बेटा, आप इस वीडियो से इस कविता को समझोगे और पढ़ोगे। धन्यवाद बेटा।